गृहस्थ के आश्रम जी ना है। ई लेल पूर्वज जे सिखा के गेलन है वही करे लागी यहाँ के बाले बच्चे तैयार।
अच्छा, कितना दिन से तैयारी कर रहे हैं आप लोग बाबा के आने का?
करीब तैयारी तो लगे है कि एक आध महीना पहले ही से होते ही धीरे धीरे से।
एक महीना पहले से तैयारी हो रहा है ना?
हाँ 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 जी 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 तब?
अच्छा, लगभग तेरह सौ बीघा में उनका प्रोग्राम होने वाला है बाबा का, तो तेरह से लेकर सत्रह तारीख तक चार दिन तक है।
हाँ
तो चार दिन का प्रोग्राम में जो भी लोग यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर खाने का रहने का सारा व्यवस्था इंतजाम है।
हाँ सारा व्यवस्था रहेगा। एक जी,
जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे DESHPREM NEWS में। अभी हम मौजूद है तरत पाली मठ नौबतपुर के पास, जहाँ पे babaBageshwar dham धीरेन्द्र शास्त्री यहाँ पर आने वाले और यहाँ पर आप देख सकते हैं तैयारी चल रही है। यहाँ पर यहाँ पर खेत जो है पूरा सपाट किया गया है। यहाँ पर लगभग तेरह सौ बीघा, जैसा बताया जा रहा है कि तेरह सौ बीघा में बाबा का दरबार लगेगा और पार्किंग जो है पाँच सौ मीटर यहाँ से पहले ही गाड़ी खड़ी करनी पड़ेगी लोगों को और यहाँ पर पैदल आना पड़ेगा। लगभग तेरह सौ बीघा का खेत है और यहाँ पर बाबा का दरबार लगेगा और क्या कुछ तैयारी चल रही है आपको हम विजुअल के माध्यम से दिखा रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बाबा के आने से पहले यहाँ पर जोर शोर से तैयारी चल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कुछ काम बाकी है उसको पूरा किया जा रहा है, जो भी अधूरा काम उसको पूरा किया जा रहा है, ताकि बाबा के आने से पहले कोई काम में कसर न रह जाए, सारे काम जो है अच्छे तरीके से हो जाए। और यहाँ पर कुछ लोग हैं, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि बाबा के आने से पहले ही ये लोग इतना उत्साहित है, आने के बाद कितना उत्साहित होंगे, इन लोगों से हम जानने की कोशिश करते हैं कि बाबा आ रहे हैं, आखिर बाबा से आप लोगों को क्या उम्मीद, बाबा से आप लोगों को क्या उम्मीदें हैं?
जी देखिए हमने इनके पूर्वज साधु महात्मा संत के सम्मान करित सेवा करित आयल है। माने पड़बे छड़ बाबा से आज हम ना आ वह लोग कहलन है कि संत आ महात्मा के अयला पर अवज्ञा न होए के चाही, जितना सम्मान बने अपना से एड़ी चोटी एक करके रहे के चाही। आई हमने इनके जहाँ आप लोग आयल ही बाल ब्रह्मचारी महात्मा के आश्रम है, ई कोनो गृहस्थ के आश्रम जी ना है। ई लेल पूर्वज जे सिखा के गेलन है वही करे लागी यहाँ के बाले बच्चे तैयार।
अच्छा, कितना दिन से तैयारी कर रहे हैं आप लोग बाबा के आने का?
करीब तैयारी तो लगे है कि एक आध महीना पहले ही से होते ही धीरे धीरे से।
एक महीना पहले से तैयारी हो रहा है ना?
हाँ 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 जी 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 तब?
अच्छा, लगभग तेरह सौ बीघा में उनका प्रोग्राम होने वाला है बाबा का, तो तेरह से लेकर सत्रह तारीख तक चार दिन तक है।
हाँ
तो चार दिन का प्रोग्राम में जो भी लोग यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर खाने का रहने का सारा व्यवस्था इंतजाम है,
हाँ सारा व्यवस्था रहेगा। एक जी जी एक को ना हम हम लोग तो प्रयास में, हाँ हम लोग तो यही प्रयास में है कि कोई किसी का अंगुरी भी ना गिराए जी ना।
किसी को किसी तरह कोई कष्ट नहीं है। आइए कथा सुनिए, तो आइए और कुछ लोग उनसे भी जानते हैं। क्या कहिए, बा-, babaBageshwar dham आ रहे हैं, पूरे यूपी सॉरी झारखंड और बिहार में पहली बार बाबा का दरबार लगने वाला है, उसको लेकर आप लोग कितने उत्साहित हैं?
बहुत उत्साहित हैं और जितने भी आगंतुक आएंगे उनको रहने और खाने की किसी तरह की कोई कमी नहीं होगी। भरपूर मात्रा में हम लोग तैयारी कर लिए हैं। जितने लाखों लाख के संख्या में आएंगे उनको भी खाने और रहने और सोने की कोई कमी नहीं होगी।
लाइन से पंडाल लगा हुआ रहेगा रहने के लिए, लाइन से लंगर रहेगा खाने के लिए, सब पर स्टॉल पर लिखा रहेगा यहाँ नाश्ता, यहाँ भोजन, यहाँ रहने, ये मतलब शौचालय, सारी व्यवस्था यहाँ बना दी गई है। किसी तरह के कोई पर, किसी को कोई प्रकार की दिक्कत नहीं होगी।
अच्छा, जो उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कि बाबा बागेश्वर धाम आने वाले हैं, उनको लेकर के आप लोग कितने उत्साहित है और क्या क्या तैयारी चल रही है?
देखिए, हम लोग उत्साहित वर्धित जगह के रहने वाले हैं, क्योंकि हम लोग इस तरीके का आयोजन, बहुत बड़े बड़े आयोजन दो दो लाख की संख्या में हम लोग कराए हुए हैं। हमारे जो इस मठ के तरेतपाली मठ के मठाधीश्वर वासुदेवाचार्य से लेके स्वामी धरणीधराचार्य से लेके और वर्तमान संत स्वामी सुदर्शनाचार्य तक ने बहुत बड़े बड़े जगहों का आयोजन किया है, किए हैं। और इसमें हम लोग को एक्सपीरियंस है, हम लोग भीड़ से घबराते नहीं हैं, हम लोग उत्साहित होते हैं और जो भी बाहर से आगंतुक लोग आते हैं उन्हें अतिथि देवो भव के तरह मैं उनका स्वागत करता हूं। और हम लोग उत्साहित है क्योंकि हमारा ये हेरिडेटिकल है, मेरे ब्लड में है इस तरीके का सेवा करना।
अच्छा, ये कितनी खुशी की बात है कि पूरे बिहार और झारखंड में अभी तक बाबा बागेश्वर धाम का, धीरेन्द्र शास्त्री जी का अभी तक आगमन नहीं हुआ था, ये पहली बार झारखंड और बिहार में वो पधार रहे हैं। कैसा स्वागत करिएगा आप लोग?
देखिए, एक बात बता रहे हैं, वहाँ सिस्टम सुनते हैं कि वो हाजिरी लगता है, नंबर आता है, तो हर स्टेट अपना अपना नंबर डाले हुए था। बिहार भी तीन साल पहले से ही डाल चुका था, लेकिन बिहार के बाद तीन साल बाद अब इस बार मौका मिला है, तो ये पहली प्रोग्राम है। और हाँ हाँ, बिहार और झारखंड में पहला प्रोग्राम है।
बिहार और झारखंड में पहला
और सबसे बड़ी बात यह है कि उस धरती पर हो रही है जो त्रेतपाली मठ जो है, इसका इतिहास बहुत पुराना है। और ये नहीं, ये अपने आप में एक गौरवशाली जगह है। जो साधु संत जितने भी भारत के लोग हैं, जितने भी संप्रदाय है, जितने भी पंथ हैं, वो सारे कुछ सारे लोग हमारे तरेतपाली के बारे में जानते हैं। और इससे बहुत ज़्यादा उत्साहवर्धन है लोगों के बीच में।
बाबा का आप लोग कैसे स्वागत करिएगा?
बाबा का जो सनातन धर्म के वैदिक मंत्रों के द्वारा जिस तरीके से स्वागत किया जाता है, परंपरा है हम लोगों का, उसी प्रकार से किया जाता है। उसका विधि और विधान है हम लोगों को, संत की सेवा कैसे करना है, आगंतुकों की सेवा कैसे करना है, ये हम लोग को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। क्योंकि हम लोग वैदिक परंपरा के तहत उनको करेंगे।
पाली मठ का एक इतिहास रहा है, यहाँ पर हम लोग उनका पुरजोर स्वागत करेंगे, जिस हम लोग स्वागत करना जानते हैं किस तरीके से बाबा का स्वागत किया जाएगा। और हम लोग लाखों लाख की भीड़ की संख्या में हम लोग और भी प्रोग्राम कर चुके हैं। और जिस तरीके से बाबा बागेश्वर धाम का झारखंड और बिहार में पहली बार आगमन हो रहा है, उसको लेकर के यहाँ पर तरतपाली मठ के लोग, नौबतपुर के लोग बहुत ज़्यादा उत्साहित है। और यहाँ पर आप लोगों ने देखा और सुना कि लोग कितने उत्साहित हैं, उनको आगमन को लेकर के बहुत ही खुशी जाहिर कर रहे हैं। तो साथियों, आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट्स बॉक्स में जवाब जरूर दें। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर देख रहे हैं तो शेयर करें। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं DESHPREM NEWS।